हेलो एस्पिरेंट, स्वागत है एक बार फिर से आप लोगों का parcham classes में। आज की क्लास में देखिए हम एक नई government scheme कर रहे हैं जिसका नाम है NAMASTE scheme. ठीक है, ये स्कीम किससे रिलेटेड है, क्या है इसके फीचर्स, क्या-क्या कंपोनेंट्स हैं, उन सब के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। इससे पहले भी पूरी प्लेलिस्ट जो है वो आपको parcham classes की प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके आप देखोगे government scheme की सारी प्लेलिस्ट जो है वहां पे प्रिपेयर की गई है। पूरी 24-25 स्कीम आपको वहां मिल जाएगी, जो भी बजट के अंदर आई है, जो भी न्यूज में इस साल के लिए जो भी Important Government Scheme है वो सब वहां कवर करवाई जा रही है। ठीक है, ये जो पूरी स्कीम है, ये जो पूरी प्लेलिस्ट है, ये जितने भी आपके वन डे एग्जामिनेशन हो रहे हैं उन सभी के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। इवन UPSC स्टूडेंट्स के लिए भी ये रामबाण प्लेलिस्ट बन रही है। ठीक है, एक सारी स्कीम्स आपको एक ही जगह मिल जाएंगी। तो देखते हैं क्या है इस स्कीम के अंदर। आगे बढ़ूं उससे पहले एक इंपॉर्टेंट जानकारी आपको दे रही हूं। जनरल अवेयरनेस 2024 का टारगेटेड बैच हमारी ऐप पर आ चुका है। डिस्क्रिप्शन में से लिंक लेके आप ऐप पर पहुंच सकते हो, कोर्स को परचेज कर सकते हो। इसमें क्या होगा मैं आपको बता दूं। जनरल अवेयरनेस के जितने भी सेक्शन है, यानी history, geography, polity, economy, static GK, science, सब कुछ आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में मिल जाएगा। पीडीएफ्स को आप डाउनलोड कर पाओगे। जैसे ही कोई टॉपिक होता है टॉपिक वाइज एमसीक्यू को सॉल्व कर पाओगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को कर पाओगे। ठीक है, और मॉक टेस्ट पेपर भी आपको साथ में मिलेगा। कोई डाउट आता है तो लाइव इंटरेक्ट करके टीचर से अपने डाउट्स पूछ सकते हो। तो ये सारी फैसिलिटी आपको हमारे बैच में मिलेगी। ठीक है, अभी देखते हैं स्कीम के अंदर क्या है, देखते हैं ये न्यूज में क्यों चल रही है या इसका कॉन्टेक्स्ट क्या है, क्यों इसको कर रहे हैं। यूनियन बजट 2023-24 ने 100 करोड़ रुपीस का एलोकेशन स्कीम को दिया है। इस स्कीम का पूरा नाम क्या है? National action for mechanised sanitation ecosystem. ठीक है, यानी कि क्या कर रहे हैं, पूरे राष्ट्र के अंदर एक एक्शन लिया जा रहा है ताकि जो सैनिटेशन का सिस्टम है वो मैकेनाइज्ड हो सके। इंसान को ये जो सेप्टिक टैंक्स हैं या ह्यूमन एक्सक्रीटा वाले टैंक हैं, इसके अंदर खुद ना जाना पड़े, मशीनों का प्रयोग करके सीवरेज की सफाई की जा सके, ये मकसद है इसका। और जितने भी लोग मैनुअल स्कैवेंजिंग के अंदर लगे हुए हैं उन लोगों को एक ऑल्टरनेटिव नौकरियों की अपॉर्चुनिटी मिले ताकि वो लोग भी इस काम को छोड़ के अपनी जिंदगी के अंदर बेहतर कुछ कर सकें। ठीक है, पूरी स्कीम का यही मकसद है। तो NAMASTE scheme का पूरा नाम है national action for mechanised sanitation ecosystem. ठीक है, गवर्नमेंट जो है इसके 100% मैकेनिकल डिस्लजिंग के लिए देख रही है, मतलब कि 100% मैकेनाइजेशन करना चाहती है इस सिस्टम को। और ये जो है हर सिटी और हर टाउन के अंदर ये इंप्लीमेंट होने को अब तैयार है। The process of extending the scheme, शुरुआत में कुछ ही जगह पे कुछ जो आपके स्मार्ट सिटीज घोषित हुई थी, शुरुआत में ये स्कीम बस वहीं तक थी, लेकिन अब धीरे-धीरे इस स्कीम को हर अर्बन लोकल बॉडी के अंदर जो है वो इनिशिएट किया जा रहा है, एक्सटेंड किया जा रहा है। ठीक है, NAMASTE Scheme है क्या? It was launched in 2022, इसको 2022 में लॉन्च किया था और ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, मतलब 100% funding इसकी भारत सरकार देगी, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया देगी। ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। ठीक है, स्कीम जो है इसको जॉइंटली दो मिनिस्ट्री संभालेंगी, एक तो ministry of housing and urban affair, क्योंकि इसमें हाउसिंग, साफ सफाई, आ, मतलब शहरों की साफ सफाई, शहरों के सीवरेज, उससे जुड़ी हुई चीजें हैं, तो ministry of housing and urban affair and the ministry of social justice and empowerment, क्योंकि किसी के सामाजिक न्याय की बातें हैं यहाँ पे। ठीक है, ministry of social justice and empower, empowerment दोनों ही unsafe sewer and septic tank cleaning practices को इरेडिकेट कर देना चाहते हैं, जड़ से हटा देना चाहते हैं इस प्रैक्टिस को। ठीक है, तो इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, इसमें क्या चाहते हैं? सैनिटेशन वर्क करते हुए बहुत सारे लोगों को बहुत प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, फैटेलिटीज हो जाती है, तो उन फैटेलिटीज को जीरो कर देना है। किसी भी तरीके की प्रॉब्लम, किसी भी तरीके की चोट, किसी भी तरीके की समस्या, कोई भी गंभीर या बिना गंभीर सैनिटेशन वर्क में ना हो, पहला तो ये मकसद है। दूसरा, जो भी काम किया करवाया जाए वो स्किल्ड वर्कर के द्वारा ही करवाया जाए। ठीक है, डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में ना आना पड़े ह्यूमन एक्सक्रीटा के, किसी भी सैनिटेशन वर्कर को डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्ट के अंदर ना आना पड़े, डायरेक्ट कॉन्टेक्ट के अंदर ना आना पड़े ह्यूमन एक्सक्रीटा के। ठीक है, ये कोशिश की जा रही है कि मशीनों से ही सारी साफ सफाई हो जाए। और क्या किया जा रहा है, जो ये सैनिटेशन वर्कर्स हैं जितने भी, इनको एक सेल्फ हेल्प ग्रुप की तरह कलेक्टिवाइज्ड किया जा रहा है, इकट्ठा किया जा रहा है और उनको एक सैनिटेशन एंटरप्राइजेस रन करने के लिए एम्पावर किया जा रहा है कि आप एक सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाएं और एक सैनिटेशन एंटरप्राइजेस आप लोग मिलके चलाएं। ठीक है, और क्या किया जा रहा है इसके अंदर, जितनी भी अर्बन लोकल बॉडीज हैं नेशनल लेवल की, स्टेट लेवल, जितने भी national level, state level, urban local body, जो भी लेवल है अपने भारत के तीन स्तर के, उनको स्ट्रेंथन किया जा रहा है कि आप सुपरवाइज करें, आप मॉनिटर करें कि कहीं किसी इंसान को जबरदस्ती इस काम में धकेला ना जा रहा हो। ठीक है, कि हर जगह सेफ सैनिटेशन वर्क ही हो रहा हो, कहीं किसी व्यक्ति को जबरदस्ती इस काम में धकेला ना जा रहा हो। नेशनल लेवल पे, स्टेट लेवल पे, अर्बन लोकल बॉडी लेवल पे ये जो है ये सुपरवाइजरी काम जो है वो चलाया हुआ है। और क्या मकसद है इसका, अवेयरनेस लेके आनी है सैनिटेशन सर्विस के सीकर्स के अंदर, जो भी सैनिटेशन सर्विस सीकर्स हैं उनके अंदर अवेयरनेस लानी है। ठीक है, कि आप लोग, आप लोगों के लिए और क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज हैं इस तरीके से। तो ये ऑब्जेक्टिव्स हैं। ये की फीचर क्या है इस स्कीम के अंदर? सबसे पहले तो आइडेंटिफिकेशन, की फीचर क्या है? To be implemented in all urban local body, सभी अर्बन लोकल बॉडी में इंप्लीमेंट होने के लिए सबसे पहला की फंक्शन है, की फीचर है आइडेंटिफिकेशन। सबसे पहले तो जो भी वर्कर हैं उनको आइडेंटिफाई किया जाए, ठीक है, उनकी एक लिस्ट बनाई जाए, उनको आइडेंटिफाई किया जाए। आइडेंटिफाई करने के बाद उनको एक ऑक्यूपेशनल ट्रेनिंग दी जाए कि आपको किस तरीके से काम करना है मशीनों की मदद से। इन सभी को पीपीई किट डिस्ट्रीब्यूट की गई है ताकि किसी तरीके की शारीरिक प्रॉब्लम इनको ना हो। तीसरी काम इसके अंदर क्या है? Assistance for safety devices to sanitation response unit. जो पूरी सैनिटेशन रिस्पॉन्स यूनिट है उनको सेफ्टी डिवाइस असिस्ट किए गए हैं। हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम इनको दिए गए हैं प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के अंदर कि अगर किसी तरीके की कोई दिक्कत हो जाती है, हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम हो जाती है, तो हेल्थ इंश्योरेंस भी इनको दिए जा रहे हैं। लाइवलीहुड असिस्टेंस के अंदर क्या किया जा रहा है कि इन लोगों को जो भी ये मशीनें हैं, जो भी इनको इक्विपमेंट्स प्रोक्योर करने हैं, वो सारे इक्विपमेंट्स सब्सिडाइज्ड रेट पे इनको मिल जाए, ठीक है, सब्सिडाइज्ड रेट पे मिल जाए। सरकार उनकी funding को प्रोवाइड करेगी, सब्सिडाइज्ड रेट पे इन सामान को इन लोगों तक पहुंचाएगी। और क्या करवाया जा रहा है इसके अंदर? Information education and communication campaign. इसमें एक मैसिव कैंपेन चलेगा जिसके अंदर जो, जो ये कैंपेनिंग है इसको अर्बन लोकल बॉडीज और NSKFDC यानी नेशनल सफाई कर्मचारी finance and development corporation awareness spread करेंगे NAMASTE Scheme को लेके कि ऐसी ऐसी स्कीम है, आप लोगों को इतनी अपॉर्चुनिटीज, इतनी फैसिलिटीज मिल रही है, आप इन फैसिलिटीज का लुत्फ उठाइए, ठीक है। और क्या असिस्टेंस मिल रही है देखो इसके अंदर इनको सैनिटेशन मशीनरी 5 लाख रुपए तक की सैनिटेशन मशीनरी और या फिर 15 लाख रुपए तक की सैनिटेशन मिनिस्ट्री, 5 से 15 लाख तक की मशीनरी के ऊपर इनको लोन मिल रहा है, सब्सिडाइज्ड रेट पे इनको लोन मिल रहा है और ये मशीनें भी कम रेट पे इनको मिल रही है, ठीक है। तो सब्सिडाइज्ड रेट पे इनको मशीनें मिल जाएंगी। फैक्ट्स की बात करते हैं, इसमें कौन सी मिनिस्ट्री इन्वॉल्व है। हमने देखा ministry of housing and urban affair and ministry of social justice and empower, दो मिनिस्ट्री इन्वॉल्व है। इंप्लीमेंटिंग एजेंसी कौन है, इस पूरे काम को इंप्लीमेंट कौन करेगा? नेशनल सफाई कर्मचारी फाइनेंशियल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन इसको इंप्लीमेंट करेगा। कवरेज क्या होगा? 500 सिटीज को कवर किया जाएगा, ठीक है, फेज्ड मैनर में धीरे धीरे लेके जाएंगे। शुरुआत में 500 सिटीज, अब ये कह दिया है कि अब इसको पूरे भारत के अंदर इंप्लीमेंट कर देंगे और 2022 से लेके 2026 तक हम लोगों को फेज्ड मैनर में इस प्रॉब्लम से निजात पा लेना है, ठीक है। ये कवरेज की बात थी। अब ये मैनुअल स्कैवेंजिंग होता क्या है? जब कोई व्यक्ति, जब कोई भी इंसान मैनुअली किसी सेप्टिक टैंक को या किसी हैजार्डस या डिग्रेडेड चीज को साफ कर रहा है, जैसे ह्यूमन एक्सक्रीटा है, सॉलिड वेस्ट है, हैजार्डस मटेरियल है, इनको डिस्पोज कर रहा है, ठीक है, इनको साफ कर रहा है, इसको मैनुअल स्कैवेंजिंग कहते हैं।
दूसरा, what is self employment scheme for the rehabilitation of manual scavenger. देखो ये एक स्कीम चली थी भारत के अंदर जिसको एस आर एम एस कहते हैं, इसी से रिलेटेड है तो मैंने इसमें इंक्लूड कर दिया। इस स्कीम में क्या कहा गया, ये NAMASTE के अंडर नहीं है, अलग से है, मैनुअल स्कैवेंजर के लिए। ये कहा गया कि आप लोगों को ऑल्टरनेटिव लाइवलीहुड ऑप्शंस दे, दिए जा रहे हैं, क्योंकि जब लोगों को मना किया गया आप इस काम में मत घुसें, तो लोगों ने ये कहा फिर हम खाएंगे क्या, हम कमाएंगे क्या। तो ये कहा गया कि आपको ऑल्टरनेटिव लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज दी जाएगी, इस काम के जगह आपको दूसरे काम के अवसर मिलेंगे। तो ये है S R M S scheme, ठीक है। अब ये आज का क्वेश्चन है आप लोगों के लिए। क्वेश्चन है, इनमें से क्या एक objective है NAMASTE scheme का जिसको अगस्त 2022 में लॉन्च किया? Zero fatalities in sanitation work in India, पहली स्टेटमेंट। दूसरी statement, sanitation workers are collectivised into self help group and are empowered to run sanitation enterprises. आपको बताना है दोनों में से कौन सा सही है। Both one and two, only two, only one, neither one nor two. उम्मीद करती हूँ बिल्कुल सही आंसर आप करेंगे। और कोई भी स्टूडेंट जो बेसिक से इकोनॉमी या पॉलिटी पढ़ना चाहता है, इकोनॉमी या पॉलिटी पढ़ना चाहता है, ठीक है, तो एक तो कॉम्बो बैच के बारे में मैंने आपको बताया। अगर सेपरेट बैच आप लेना चाहते हो, इकोनॉमी का पॉलिटी का अलग-अलग बैच आप लेना चाहते हो, ये दो सब्जेक्ट अगर आपको मेरे साथ प्रिपेयर करने हैं तो अलग से बैच parcham ऐप पे है, आप लोग वहां से सारी जानकारी प्राप्त करके बैच में एनरोल कर सकते हो। Thank you so much, take care, bye bye. मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग स्कीम के साथ नेक्स्ट सेशन में। Thank you.